क्या आप भी एक computer user हैं फ्रेंड अकर आप एक computer user है तो आप excel तो जरूर ही use करते होंगे और excel एक ऐसा पार्ट है फ्रेंड हमारा जो की इसके बगेर हमारा कोई भी काम पूरा नहीं होता है वो अधुरा ही रहता है तो फ्रेंड आज का हमारा एक excel के अंदर में एक छोटा सा topic ह जो की सब के लिए फाइदे मन सावित होगा तो फ्रेंड उस topic को हम लोग filter कहते हैं जब भी हम excel में किसी परकार का कोई data को open करते हैं और हमें filter करनी के वसकता होती है कि मैं serial wise लाएं तो वो हमें नहीं समझ में आता है और हम नहीं कर पाते हैं तो फ्रेंड हमारा topic excel है और excel मे हमारा जो जिखे मैंने एक डेमो बना कर रखा है आप लोगों के लिए मैं पहले open करता हूं इसे यह है हमारा डेमो जैसे की फ्रेंड देखिए यहां पर बहुत सारा सौरी बहुत सारा यहां पर नेम आपको दीख रहा होगा अब इसमें क्या है कि हमें filter करना है या फिर यह पर अलग लग अलग मनत आपको दीख रहा होगा इसे हमें filter करना है तो इसे हम कैसे filter करेंगे और कैसे हम डेटा की से कि यह सेवंध मन्थ वाला जो डेटा है उसे मैंने सिर्फ मैं सिर्फ सेवंधी मन्थ का डेटा निकालू ना की आठ और ना की नौ नहीं दस तो इस तरह से मैं कैसे इसे फिल्टर करूंगा और चाहे वो डेट पे हो या नंबर्स पे हो या नेम पे हो या कुछ भी हो मैं उ कैसे फिल्टर करके निकालोंगा या same नेम का हो जैसे we here अलग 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 डेट पे तो उसे कैसे फिल्टर करके निकालोंगा, Hello friends, Welcome to my YouTube Channel तो friends चलिए हम आप लोगों को Topic by Topic बतलाता हु कि कैसे इसे हम, इसे हम, filter करेंगे और अपने problem को अच्छे से sort out कर पाएंगे तो friend सबसे पहले अगर मान लीजिए कि यहाँ पे अलग-अलग आपको date का दिख रहा है तो सबसे पहले हम चाहते हैं कि मेरा जो 7 month का है total 7 month का data मेरा निकल के आए friend सबसे पहले हमें इस यह जो column है हमें उसे select करना होगा जो कि select करने के लिए हमें यहाँ पे जो B है A B उपर में अप लोगों दिख लाओगा तो इसे हमें पहले B पे अगर click करेंगे तो देखिए पूरी तरह से यह select हो चुका है देख लिजी यह पुरा line select हो चुका है तो इसे select करने के बाद हमें यहाँ पे सबसे last में यह home में ही रहना है insert पे देखिए इस तरह के कुछ option आता है हमें home पे ही रहना है home पे click करके और यहाँ पे side पे देखिएगा A to Z यहाँ पे लिखा होगा आपका A to Z उस पे click किजिएगा तो यहाँ पे option आएगा filter का निची की ओर filter का आपको option आएगा अगर आप अगर आपको यह filter का option नहीं मिलेगा तो उसका भी मैं आपको solution बताऊंगा अगर आपको मिलेगा तो यहाँ पे आप click कर सकते हैं कुछ इस तरीके से यह आजाएगा और अगर मैं दूसरा topic भी बतलाऊंगा आपको कैसे filter लाना है और जैसे यह filter किलिक कीजेगा तो कुछ चीज तरीके से यहाँ पे एक box आजाएगा जिस पे आप cursor ले जाएगा तो यहाँ पे आपको एक finger का चीन आएगा और जिस पे आपको click करना है यहाँ पे देखिए year दिखा रहा है friend यहाँ पे 2024 और 2023 year दिखा रहा है यह दोनो select है अगर हम इसे unselect कर दूँगा तो यह दोनो unselect हो गया अब इसमें से मुझे जो लेना है 23 या 24 उसे मैं select करूँगा जिसे मैं 23 ले रहा हूँ और इसे save कर दिया अब देख सकते हैं कि यहाँ पे जितनी भी सारी डेटा आए है जितनी भी सारी डेटा वो सारा मेरा 2023 का आया अब यह तो friend सिर्फ मेरा year चूज हुआ अब मुझे month को चूज करना है कि सिर्फ मेरा month wise आए और मैं जिसे कि आप इहां पे देख सकते हैं यहाँ पे 7 मेंना है फिर 8 मेंना है फिर 9 है फिर 10 है फिर 11 अब 12 फिर यहां पे देखे फिर 7 मेंना अंदर में आ गया फिर 8 यह फिर 9 खिर कुद इस तरीके से तो इसे हम Serial wise कैसे करेंगे तो फ्रेंड मैंने अभी आपको बतलाया कि जैसे मैंने इसको फिल्टर लगाया तो यह सिर्फ मेरा यर चेंज हुआ ना कि मन्थ तो अगर मैं इसे यहाँ पर फिर से क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देखिए हमें सिर्फ सो हो रहा है दोजाट चोभी सो दोजाट तेइस तो जाँ दिख रहा है यानी कि हमारा जो मन्त है वो सिरियल वाई नहीं आ रहा है तो इसे सिर्यल वाई करने के लिए सबसे पहले प्रिंट अगर मैं चाहूंगा कि मुझे जो सविध मन्त यौ मैं अगर इसए प्रिंट करूँगा जिसama आपको प्रिंट करके दिखा ता हूं से सहो रहा है तो इसमें क्या है कि डिटा को उपकड़ने में में प्रोब्लम होगी तो, तो सबसे पहले हमें सेट करनी है कि यह जो 7 मन्त है यह सिरियल वाई 7 मन्त आए फिर यहां से 8 मन्त स्टार्ट हो कुछ इस तरीके से तो friend इसे सेट करने के लिए हम लोग फिर से इस पे कलिक करना है. क्लिक कर लिजे. और सबसे उपर में देखे moyen short order to harvest है. उसको हम लोग को कलिक करना है. यहाँ पे कुछ option आ रहा है. short करने के लिए उस पे हम लोग को enter मारना है. आप यहाँ دेख सकते हैं. यह मेरा 17 तारिख सात्वा मेहना 2023 से स्टार्ट हो गया अभी सिर्फ आप लोगों को 2023 होगा यहां पर देख सकते हैं 24 नहीं होगा 2023 से पूरा और यहां पर आप देख सकते हैं कि 2007 मेहना से स्टार्ट होगा जो की मेरा पूरा यहां तक है जैसा कि मैंने अभी आप लोगों बतलाया फिर मैंने यहां से स्टार्ट किया 2008 मेना तक है जैसा कि अभी मैंने बतलाया अब फ्रेंड अगर मैं अगर मैं नीचे की और स्क्रोल करके आप लोगों को दिखला रहा हूं तो यहां पर देखिए पहली की तरह बीच में मन्त आपको नहीं दिखेगा यह सिक्वेंस में हो गया और सीरियल वाइज हो गया अब इधर का सीरियल देख सकते हैं नमबर हमारा यह नमबर गड़ बड़ा चुका है क्योंकि यह हमारा सेट हो गया तो यह नमबर यह जो डेट था साथ दोहजर तेईस यह मेरा 49 नमबर में था सबसे नीचे की ओर अब वोट के यहाँ आ चुका है तो फ्रेंड कुछ इस तरीके से इसे हम सेट कर सकते हैं अपने मंद को और दूसरी चीज इसको सेट करने के बाद जैसे ही इसको हम लोग सेट करेंगे और दूसरी चीज मैंने अभी आप लोगों को और एक चीज बतलाया था कि यह जो फिल्टर है इसे मैं यहाँ से लाना था अब मैं इसे कैसे लाऊ सौट काट की से तो फ्रेंड इसका सौट काट की है हमारा इसका shortcut की है friend हमारा control shift अगर आपको अगर सबसे पहले अगर आपको shortcut की नहीं मालूम है सबसे पहले से हटा लेता हूँ friend क्योंकि ये काम नहीं कर रहा है ये दिखे हमने filter जीस तरह से लगाया था उसी तरह से ये हमारा filter हट चुका है अब क्या करना है कि हमें filter लगाना है और हमें इसमें क्या है कि यहां से हमें नहीं लगाना है अब यहां से नहीं लगाने कि हमें क्या करना है कि control shift L control shift L प्रेस करेंगे तो यहां पे देखे सब में हमारा filter लग गया हमने जब filter लगाया था यहां से तो एक पी लगा था जिसे हमें select करके एक पी click किये थे तो एक पी लगा था अभी क्या हुआ कि मैंने control shift plus L को press किया तो सारे में मेरा filter लग गया अब मैं किसी भी column को personally filter कर सकता हूँ कुछ इस तरीके से देख सकते हैं और आप जिसे चाहें उसे filter कर सकते हैं तो friend कुछ इस तरीके से हम अपना किसी भी excel file या किसी project को असानी से filter कर सकते हैं उसे sequence कर सकते हैं serial wise कर सकते हैं और अपनी problem को sort out कर सकते हैं तो friend यही था आज का हमारा topic जो कि excel पे था और मैंने आप लोगों को बतलाया था कि excel का यह हमारा बहुत important topic है और हम सब के लिए हैं और अगर आप लोगों मेंसे किसी को यह topic पहले से आता था तो बहुत अच्छी बात है मैंने यह वीडियो बनाने का बस reason यही था कि जिन student को यह filter बगेरा नहीं आता था या उन्हें problem होता था मैं उन लोगों के लिए यह चीज यह topic को बीच मिलाया और मैं इस वीडियो को बनाया हूँ तो friend अगर मेरा यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो please like and subscribe कर दीजेगा thank you